नमस्कार आप देख रहे हैं दिली तक मैं हूँ आपके साथ अनुराधा तवर और इस वक्त आम आदमी पार्टी की और से बड़ी खबर आ रही है जानकारी ये है कि आम आदमी पार्टी ने अपनी Political Affairs Committee की यानि कि P.S.E की बैठक बुलाई है ये बैठक मंगलवार को होने वाली है और समय को लेकर ये कहा जा रहा है कि कभी बी हो सकती है दोपहर बार भी हो सकती है शाम को भी हो सकती है और इस बैठक में बड़े निर्णे लिए जाएंगे अर्विंद केजरिवाल की अगवाई में इस बैठक में आम आदमी पार्टी के जो पीएसी के सदस्य हैं वो मौझूद रहेंगे और चर्चा लोगसभा चुनावों को लेकर होने वाली है आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस के साथ मिलकर आगामी लोगसभा चुनाव लड़ रही है जिसमें दिल्ली में आम आदमी पार्टी के खाते में चार सीटें आई हैं आम आदमी पार्टी दिल्ली में पश्चुमी दिल्ली, दक्षणी दिल्ली, पूरवी दिल्ली और नई दिल्ली सीट पर अपने उमीद्वार उतारेगी। बीषकाटे में कौंग्र Boss के साथ गढ़ बन्दन है क्योंकि आम इमीदवारों के नाम को लेकर चर्चा कल पी ऐसी की बैठक नहीं होने वाली है और फिर नाम का ऐलाम भी कल संभव बताया जा फिलाल तो जब ये बैचक होगी तब पता चलेगा कि क्या फाइनल हो गया है नाम, किसको अरविंद केजरीवाल ट्रिकेट देंगे, अरविंद केजरीवाल किस पर भरोसा जता आते हैं, लेकिन जिस तरीके से आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच गडबंद और हरियाना में दोनों पार्टी हैं मिलकर चुनाव लडएंगी और दिल्ली में चार पर आमादमी पार्टी लडएगी और तीन पर कॉंग्रेस पार्टी लडएगी, ऐसे में अरविंद केजरीवाल भी कई जगे पर अपने भाशन के दौरान की कह चुके हैं, दिल्ली में खास कर कि दिल्ली की जो साथ सीट हैं, सातों की सातों सीटों पर आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी का जो गडबंदर है, इंडिया अलाइंस जो है, उसको जिताने के लिए आप वोट कीजेगा, ये अपील अरविंद केजरीवाल की ओर से की जा चुकी है, लेकि तमाम जो जानकारियां हैं वो दिल्ली तक पर आप देख सकेंगे, पीएसी की बैठट में क्या हो रहा है, उससे जुड़ी हुई तमाम खबरे भी आप देख सकेंगे, और दिल्ली में क्या हल चल है, वो तमाम जानकारी दिल्ली तक पर उपलब्ध है झाल झाल